वोलिवुड नायक राज कपूर से नराज होकर इस मशूर एक्टरस ने खाई आर के स्टूडियो में कदम ना रखने की कसम पूरी खबर जाने के लिए वीडियो को अंतक देखेगा राज कपूर यानी हिंदी सिनेमा के शोमेन जिन्नोंने अपने दोर के सिनेमे को ऐसी उचाईयों तक पहुँचाया है जिसके बाद वोलिवुड को कभी पीछे मुड़ कर देखने की ज़र्थ ही नहीं पड़ी वहतरीन फिल्मों में अधाकारी की और सर्व स्ट्रेस्ट फिल्मों का निर्देशन किया राज कपूर अपनी नीची जिन्दिकी को लेकर भी काफी जादा चर्चा में रहे वो शादी शुदा थे और उनकी शादी कृष्णा राज से हुई थी जिनका सिनेमा से कोई लेना देना नहीं था लेकिन राज कपूर का नाम उस वक्त अपने दोर की मशूर एक्टरस नर्गिस संग खूब जोड़ा गया था उनके इश्क के चच्चे उस वक्त हर किसी के जुबां पे थे और आज भी राज कुमार का जिकर आते ही नर्गिस की बात जरूर होती है राज कपूर और नर्गिस ने साथ में कई फिल्में की और इसी वज़े से दोनों के बिच नजदीकें बढ़ गई दोनों एक दूसरे की प्यार में गिरफ्त हो गए लेकिन राज कपूर की शादी किसी और से हो गई और देखते ही देखते वो पिता भी बन गए लेकिन नर्गिस को फिर भी लगता था कि राज कपूर उनसे ही शादी करेंगे लेकिन राज कपूर ने ये साफ कह दिया था कि वो अपनी पत्नी को कभी नहीं छोड़ेंगे कहा जाता है कि अभी नेता के इस जवाब ने नर्गिस को पूरी तरह से तोड़ दिया था वो राज सहाब से इतना नराज हो गई कि उन्होंने कसम खाली थी जिसे उन्होंने 24 सालों तक निभाया था कहा जाता है कि राज कपूर से ऐसी बात सुनने के बाद नर्गिस उन से इतनी नराज हुई कि उन्होंने आरके स्टूडियो में कभी कदम ना रखने की कसम खाली थी इस कसम को उन्होंने 24 साल तक निभाया था और जब राज कपूर के बेटे रिशी कपूर की शादी हुई उस वक्त वो आरके स्टूडियो पहुंची थी और वो भी अपने पूरे परिवार के साथ उन्होंने सुनिल दत के साथ शादी कर ली थी तो विवर्स इस खबर के बारे में आपकी केरा है जो भी आपकी रहा है कमेंट सेक्शन में मुझे जरू बताईएगा अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सस्काइब जरू कीजेगा